नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। साथियों, कल 15 अगस्त के बाद स्कूलों को खोलने को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी के द्वारा बड़ी घोषणा की जा सकती है। सितंबर से देश भर में खोले जा सकते हैं स्कूल। 15 अगस्त को हो सकता है ऐलान, सेफ्टी गाइडलाइन का करना होगा पालन। साथियों, आपको पता है कल स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री लाल किले की प्राचीर से भाषण देंगे और उस भाषण के अंदर स्कूलों और कॉलेजों को खोलने का ऐलान किया जा सकता है, क्योंकि इस समय कोरोना के चलते उनका पूरा का पूरा जो स्पीच होगा वो उसी पर आधारित होगा कि बच्चों की पढ़ाई में कोई भी बाधा ना हो और स्कूलों से बच्चे किस प्रकार जुड़ सकें। खबर पर विस्तार से अगर चर्चा करें, सबसे पहले दसवीं और बारहवीं के बच्चों को बुलाया जाएगा, क्योंकि बोर्ड की परीक्षाएं हैं और अगर उन्हें नहीं बुलाया गया तो फिर बोर्ड के एग्ज़ाम अगले वर्ष हो नहीं पाएंगे। इस कारण प्रधानमंत्री जी ने सोचा है कि दसवीं के बच्चों को बुलाया जाए और स्कूलों को खोल दिया जाए। कोरोना संक्रमण के चलते मार्च से बंद पड़े स्कूलों को सितंबर से खोला जा सकता है। अभी ये प्रस्तावित योजना है, इसमें दसवीं और बारहवीं के बच्चों को पहले बुलाया जाएगा, जिन्हें रोटेशन के तहत हफ्ते में दो या तीन दिन ही स्कूल आना होगा। जैसे जैसे हालात सामान्य होंगे वैसे वैसे बाकी कक्षाओं के छात्रों को भी बुलाने का फैसला लिया जाएगा और इसकी घोषणा कल 15 अगस्त के बाद कभी भी हो सकती है। या तो कल ही प्रधानमंत्री कर देंगे घोषणा, वरना कल मीटिंग होगी शाम को और उसके बाद आपके स्कूल और कॉलेज को खोलने की घोषणा कर दी जाएगी, जिसकी सारी की सारी जानकारी मैं आपको चैनल पर प्रोवाइड करवा दूंगा। स्कूलों को खोलने के लिए मांग बहुत बढ़ चुकी है, क्योंकि दारू की दुकानें खुल चुकी है, जब सरकार ने बाज़ार खोल दिए हैं, सार्वजनिक बसें चलवा दी है, जब मंदिर मस्जिद खोल चुके हैं, तो फिर अब विद्या का मंदिर स्कूल क्यों नहीं खुल रहा है, इसकी मांग उठी थी और सरकार ने ये मांग मान भी ली है। और इसको लेकर एनसीईआरटी ने अपनी एक सेफ्टी गाइडलाइन भी जारी कर दी है। वो मैंने आपको पिछले वीडियोस के अंदर बता भी दी है कि एनसीईआरटी की गाइडलाइन क्या है। इसी के साथ ब्रिटेन के अंदर भी स्कूल खुलने वाले हैं अगले महीने से। इस कारण भारत के ऊपर दबाव पड़ रहा है कि वहाँ पर भी बच्चों को भेजना ही ज़रूरी हो गया, स्कूल खोलना ज़रूरी हो गया। बाकी सारी दुनिया के अंदर स्कूलें खुल रही है, तो भारत सरकार ने भी फैसला लिया है कि 15 अगस्त के बाद आपको कभी भी सूचना मिल सकती है। बोर्ड से जुड़ी सभी जानकारियों के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। आपको देंगे आपके बोर्ड की तमाम जानकारियां जो आपके लिए जानना जरूरी है, क्योंकि 2020 में बोर्ड की परीक्षाओं को लेकर बहुत बड़े बदलाव होने वाले हैं।